हेलो दोस्तों, आज हम अपना नेक्स्ट सेकंड पार्ट शुरू करेंगे। इसमें हम आपको टाइम एंड voltage बताएंगे ECG ग्राफ पेपर की। एक ECG ग्राफ पेपर एक मैथमेटिकल ग्राफ पेपर होता है जो ECG के रोल आता है, वो एक मैथमेटिकल होता है। जनरली उसका कलर पिंक होता है, बट कोई भी कलर का हो सकता है। और उसमें अल्टरनेट रेड डार्क लाइंस होती है और लाइट लाइंस होती है। तो एक जो बड़ा ECG का बॉक्स होता है, ये बिग बॉक्स, ये वाला, इसकी डायमेंशंस के बारे में हम आपको बताएंगे। इसकी डायमेंशंस क्या है, इसकी जो बड़े बॉक्स की एक की बताएंगे और छोटे बॉक्स की। पहले छोटे बॉक्स की स्टार्ट करते हैं। जो छोटे बॉक्स की ब्रेड्थ है वो है वन एम एम। ऐसे ही इस छोटे स्क्वायर की लेंथ है वन एम एम, तो इसकी डायमेंशन होगी वन एम एम। तो इसमें ऐसे पांच छोटे बॉक्स आ रहे हैं, तो एक बड़े बॉक्स की कितनी होगी, फाइव एम एम लेंथ। ऐसे ही उस बड़े बॉक्स की ब्रेड्थ कितनी होगी, फाइव एम एम, ठीक है ना। अब इसमें जो ग्राफ पेपर है बेसिकली इसमें वेव्स का हमने amplitude as well as time duration note करना होता है। तो जो हमारा एम्पलीट्यूड है वो एम्पलीट्यूड हम इस एक्सिस पे, वाई एक्सिस पे देखेंगे एम्पलीट्यूड, और जो हमारी ड्यूरेशन होती है टाइम ड्यूरेशन, वो हम एक्स एक्सिस पे देखेंगे, ड्यूरेशन होती है जो हमारी। ऐसे ही हम इसमें कुछ वैल्यूज़ आपको बताएंगे जो आपको कैलकुलेट करने में आसानी देंगी, amplitude as well as time duration. Amplitude millivolts में आएगा, एम्पलीट्यूड इसमें मिलीवोल्ट्स में आता है, और time duration fraction of seconds में आती है, फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स उसमें आ जाती है। तो हम शुरू करते हैं पहले एम्पलीट्यूड से। एक स्मॉल, स्मॉल जो ये वाला स्क्वायर है, ये एक ये एम्पलीट्यूड को रिप्रेजेंट करता है पॉइंट वन मिली वोल्ट। तो ये एक जो बड़ा वाला, ये बड़ी वाली लाइन है, ये, ये बड़ा वाला, तो ये एम्पलीट्यूड कितना रहेगा, into five, point one into five which is point five milli volt, इसको रिप्रेजेंट करता है। अब ऐसे ही एक जो स्मॉल स्क्वायर है, ये टाइम ड्यूरेशन को रिप्रेजेंट किसको कर रहा है, कितनी है वैल्यूज़ की, zero point zero four second. तो ये एक बड़ा जो फाइव एम एम वाला हमने आपको बताया था, ये टाइम ड्यूरेशन कितनी रिप्रेजेंट करेगा, ऐसे पांच बॉक्स आ जाते हैं into five which is zero point two second, यही ड्यूरेशन आ जाती है ना हमारी। तो ये आपको कुछ वैल्यूज़ आपको ये याद करनी पड़ेंगी, आपको हेल्प करेंगी, तो अभी आप इसको याद करिए। अब आ जाता है नेक्स्ट। अब इसमें हम एग्जाम्पल के थ्रू आपको एक बताएंगे कि कैसे हम इसकी टाइम ड्यूरेशन और एम्पलीट्यूड कैलकुलेट करेंगे। उससे पहले हम जान लें कि एक वेव में तीन चीज़ें आपको जाननी होती हैं। एक ही उसकी ड्यूरेशन क्या है, कितने सेकंड्स तक चल रही है वो, एक उसका एम्पलीट्यूड कितने कितने मिली वोल्ट का एम्पलीट्यूड है जो हमने पहले ही बता चुके हैं कि वाई एक्सिस पे कैलकुलेट करते हैं। और एक कॉन्फ़िगरेशन उसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या है उसकी, जो उसकी शेप बताती है कि इस वेव की शेप कैसी है, वो उसकी कॉन्फ़िगरेशन होती है। तीन चीज़ें आपको नोट करनी है। तो चलो पहले इसको कैलकुलेट करते हैं, हम इसका एम्पलीट्यूड के बारे में बताते हैं जो हम वाई एक्सिस से मेजर करेंगे। तो ये इसका एम्पलीट्यूड, ये दो बिग बॉक्सेस, ये वेव है ना, ये दो ऐसे बड़े बॉक्स को ऑक्यूपाई कर रही है वाई एक्सिस पे। तो जो इसका एम्पलीट्यूड आएगा, एक बड़े बॉक्स का एम्पलीट्यूड कितना होता है, पॉइंट फाइव मिली वोल्ट, दूसरे का भी वही होएगा पॉइंट फाइव मिली वोल्ट। तो ये दो बॉक्स को ऑक्यूपाई कर रही है, तो इनको जब ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, point five plus point five milli volt which is one milli volt इसका एम्पलीट्यूड आ गया हमारे पास, जो हमने इस एग्जाम्पल में बताया आपको, उसका ये एम्पलीट्यूड आ गया। अब इसकी ड्यूरेशन कैलकुलेट करनी है। ड्यूरेशन में एक ये वाला बड़ा बॉक्स इसने ऑक्यूपाई किया हुआ है, एक ये वाला एक्स एक्सिस पे ऑक्यूपाई किया हुआ है, तीन ये छोटे डब्बे ऑक्यूपाई किए हैं और दो इधर छोटे ऑक्यूपाई किए हैं। तो ये टोटल इसके एक जो बड़ा बॉक्स होता है, ये एक बड़ा बॉक्स, ये कितनी टाइम ड्यूरेशन आपको बताता है, पॉइंट टू सेकेंड। एक इसने ये ऑक्यूपाई किया हुआ है, ये कितना बताता है, पॉइंट टू सेकेंड। और दो छोटे इधर, तीन इधर, तो एक बड़ा ये हो गया, इसको और इसको मिलाकर तीनों को ऐड करके कितना आ जाएगा, पॉइंट टू, ठीक है ना। तो टोटल इसकी ड्यूरेशन कितनी आ जाएगी, पॉइंट टू को तीन से मल्टीप्लाई जब हम करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा पॉइंट सिक्स सेकेंड्स की इसकी ड्यूरेशन आ रही है। अब ऐसे ही हम इस एक और एग्जांपल में बताएंगे कि पहले हम ए वेव के बारे में डिस्कस करेंगे। ए वेव का हम पहले एम्पलीट्यूड पता करेंगे कितना है। जो ए वेव है वो एक बॉक्स बड़े को ऑक्यूपाई कर रही है वाई एक्सिस पे, तो एक बड़ा बॉक्स वाई एक्सिस पे कितना एम्पलीट्यूड को डोनेट करता है, करता है कितने को है, पॉइंट फाइव मिली वोल्ट को। तो ए वेव का एम्पलीट्यूड पॉइंट फाइव मिली वोल्ट आ चुका है यहाँ पे। और ऐसे ही बी वेव का एम्पलीट्यूड कितना है, एक ये बॉक्स इसने वाई एक्सिस पे कवर किया हुआ है, एक ये बॉक्स इसने वाई एक्सिस पे कवर किया हुआ है, पॉइंट फाइव is for each, इसका भी पॉइंट फाइव, तो कितना आ गया, one milli volt is the amplitude of B wave here. और अब टाइम ड्यूरेशन की बात करते हैं। टाइम ड्यूरेशन में क्या है, ए वेव ने एक पूरा एक्स एक्सिस पे एक कवर कर रखा है, तो एक पूरा बड़ा बॉक्स एक्स एक्सिस पे कितना टाइम डोनेट करता है, पॉइंट टू सेकेंड।
ये कितना आ गया? पॉइंट टू सेकेंड अब ऐसे ही जो बी वाला है, उसने भी एक बड़ा बॉक्स ऐसे कवर किया हुआ है एक्स एक्सिस पे हॉरिजॉन्टली तो एक बड़ा बॉक्स कितना रिप्रेजेंट कर रहा है? पॉइंट टू सेकेंड तो इसकी टाइम ड्यूरेशन बी वेव भी कितनी आ गई? पॉइंट टू सेकेंड तो हम कहना चाहते हैं कि जब इन दोनों के बारे में हम डिस्क्राइब करेंगे तो कहेंगे कि A wave and B wave have a time duration of point two seconds each, whereas the amplitude of A wave is half of that of the B wave. यही है। अब ये दोनों ए और बी वेव्स एक स्ट्रेट लाइन जिसका कोई इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी नहीं है, उससे कवर्ड है ये वाली स्ट्रेट लाइन। तो दोनों के बीच के इंटरवल भी कैलकुलेट कर सकते हैं हम। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच बड़े बॉक्स ऑक्यूपाई किए हैं। एक बड़े बॉक्स की वैल्यू कितनी है सेकंड्स में? पॉइंट टू, तो पाँच की कितनी होगी? वन सेकेंड। तो दोनों के बीच का इंटरवल कितना है? वन सेकेंड। तो ये कुछ हमने आपको एग्जांपल्स के थ्रू कैलकुलेशन, टाइम और voltage की करके दिखाई है, एम्पलीट्यूड और ड्यूरेशन की, जो आपको वैल्यूज़ याद करनी है। Thank you. आप हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, हमें मोटिवेट करता रहता है कि हम बढ़िया से बढ़िया वीडियोस आपके लिए लेकर आएँ। Thank you so much.